हाय एवरीवन, आज के सेशन में मैं आपसे बात करूंगी जीन नॉकआउट के बारे में। और पर्टिकुलरली ये जीन नॉकआउट का मतलब होता है जीन डिलीट करना। और ये जीन हम कैसे डिलीट करते हैं, क्यों डिलीट करते हैं और कैसे हम उन सेल्स को आइडेंटिफाई कर पाते हैं जिनमें जीन डिलीशन हुआ है या जिनमें जीन डिलीशन नहीं हुआ है। ये जो neomycin रेजिस्टेंट जीन है इसका क्या रोल होता है, thymidine kinase जीन इसका क्या रोल होता है, तो ये सब हम अंडरस्टैंड करेंगे। और साथ साथ जब हम थ्योरी अंडरस्टैंड कर लेंगे तो उसके बाद आपके सामने यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस आप देख पा रहे होंगे, तो इनको आप खुद से सॉल्व करके मुझे आप इन सभी क्वेश्चंस का आंसर बताएंगे। ठीक है, तो ऐसे ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है entrance exam point of view से भी और इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से भी। इंटरव्यूज़ में भी यहाँ से काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आपसे। ठीक है, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं कि जीन नॉकआउट किसे कहते हैं, ठीक है, और क्यों इसे हम परफॉर्म करते हैं। तो नॉकआउट का मतलब तो क्या होता है कि जीन को हम डिलीट कर देते हैं। ठीक है, जीन का डिलीशन। आप, आप दो चीज़ों में यहाँ कुछ बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं समटाइम्स, कि एक होता है जीन साइलेंसिंग। ठीक है, साइलेंसिंग का मतलब होता है कि साइलेंट किया है हमने जीन को, नॉकआउट नहीं किया है, साइलेंट किया है। साइलेंट हम कैसे करते हैं, जैसे M I R N A, S I R N A, इनका हम यूज़ करके जीन को साइलेंट करके टेम्प्रेरी बेसिस पर एनालाइज करते हैं। नॉकआउट का मतलब होता है कि जीन को यहाँ पर परमानेंटली हमने डिलीट कर दिया। ठीक है, परमानेंट डिलीट किया। डिलीट करने की क्या ज़रूरत पड़ी, क्योंकि हम वहाँ पर जीन के फंक्शन को एनालाइज करना चाहते हैं, तो हमें जीन को डिलीट करना करके हम उसको अच्छे से एनालाइज कर सकते हैं। ठीक है, तो जैसे कोई नॉर्मल सेल है और इस सेल में इस टाइम सारे के सारे जीन हैं, सारे हंड्रेड परसेंट जीन इसमें अच्छे से काम कर रहे हैं और सेल प्रॉपरली हेल्दी बिहेव कर रही है। और then उसके बाद सपोज हमने कोई जीन डिलीट कर दिया इस सेल में, जीन डिलीट करने के बाद अब इस सेल की हो सकता है इसकी मॉर्फोलॉजी चेंज हो जाए या हो सकता है इसमें कुछ और स्ट्रक्चरल चेंज हो, फंक्शनल चेंज हो, कुछ ना कुछ चेंज होंगे। तो हम इन दोनों सेल्स को, इस सेल को और इस सेल को कंपैरिजन करके ये एनालाइज कर सकते हैं कि यस, इस वाले जीन का ज़रूर कोई ना कोई फंक्शन इससे रिलेटेड रहा होगा, तभी ये जीन जब हमने डिलीट किया है तो ये सेल थोड़ा सा डिफरेंट बिहेव कर रही है। ठीक है, तो चलिए, तो ये तो हो गया कि जीन नॉकआउट किसे कहते हैं और ये हो गया कि जीन नॉकआउट हम क्यों परफॉर्म करते हैं। अब बात आती है कि जीन नॉकआउट हम कैसे परफॉर्म करते हैं। तो कैसे परफॉर्म करते हैं इसको हम स्टेप बाय स्टेप अंडरस्टैंड करते हैं। ठीक है, यहाँ पर हम पहले तो जैसे मैं खुद से आपको ड्रॉ करके दिखाती हूँ कि सपोज़ हमारे पास हम ये जो मेथड है नियो टी के, जो जीन नॉकआउट का मेथड इस टाइम मैं आपसे डिस्कस करने वाली हूँ, ये ज़्यादातर माउस के केस में यूज़ किया जाता है। ठीक है, माउस में जब हम कोई आ, कुछ एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं।
ठीक है, तो माउस में, क्योंकि माउस का जो जीनोम है वो ह्यूमन जीनोम के अप्रॉक्सीमेटली सिमिलर है, मतलब माउस में ज़्यादातर जीन हमारे जीन के सिमिलर फंक्शन परफॉर्म करते हैं, तो इसलिए हम ह्यूमन सेल पर एक्सपेरिमेंट ना करके माउस पर एक्सपेरिमेंट करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर सपोज़ ये माउस की सेल है, ठीक है, और इस सेल में आ, मैं रफ रफ ड्रॉ करती हूँ। सपोज़ ये क्रोमोसोम है, ठीक है, और क्रोमोसोम में आपका जो है आ, कोई स्पेसिफिक जीन, जैसे कि इमेजिन यहाँ पर ये आपका जीन है जो हम नहीं चाहते हैं, इस जीन को हम क्या चाहते हैं, इस जीन को हम डिलीट करना चाहते हैं। ठीक है, तो इस जीन को अब हमें डिलीट करना है, तो कैसे डिलीट करें? तो डिलीट करने के लिए हमें क्या करना होता है, सबसे फर्स्ट स्टेप तो ऑब्वियसली हमें जीन की इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। ठीक है, तो पहला पॉइंट तो हमारे पास जीन की हमें इंफॉर्मेशन होनी चाहिए कि वो जीन है क्या, जीन का फंक्शन क्या है, क्योंकि हम देखना चाहेंगे कि जीन को डिलीट करने के बाद क्या उस फंक्शन में चेंज आया है। और स्पेसिफिकली सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जीन की हमें सीक्वेंस पता होनी चाहिए। ठीक है, जैसे सपोज़ ये जीन है तो जीन का ये वाला टर्मिनल और ये वाला टर्मिनल हमें पता होना ज़रूरी है। ठीक है, दोनों टर्मिनल्स के बारे में आइडिया होना चाहिए। देन जब हमें ये पूरी इन्फॉर्मेशन है, हमारे पास जीन की इन्फॉर्मेशन है, सेकेंड स्टेप हमारा क्या होता है कि हम एक वेक्टर डिज़ाइन करते हैं। ठीक है, अभी मैं इस जीन को डिलीट करना चाहती हूँ, जीन को डिलीट करने से पहले हम एक वेक्टर को डिज़ाइन करते हैं। वेक्टर्स लैब में आर्टिफिशियली बनाए जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर सपोज़ हमने एक वेक्टर बनाया है और इस वेक्टर में हम ऑब्वियसली इस जीन को जब हम डिलीट करना चाहते हैं तो जो जीन की टर्मिनल सीक्वेंस है, जैसे ये वाली सीक्वेंस और ये वाली सीक्वेंस, ठीक है, ये वाली, क्योंकि जीन को मैं रेड कलर में ही दिखा के चलती हूँ, तो ये तो ये जो दो टर्मिनल सीक्वेंस है, ये दोनों टर्मिनल सीक्वेंस मैं वेक्टर में भी लूँगी। ठीक है, एंड देन उसके बाद वेक्टर के बीच में हम एक सिलेक्शन मार्कर रखते हैं। ठीक है, इसका नाम होता है neomycin. ठीक है, तो यहाँ पर हमारा ये वेक्टर, ये हो गए हमारे होमोलोगस रीजन, जीन के जो होमोलोगस रीजन है। ठीक है, ये हो गया होमोलोगस, ये हो गया होमोलोगस। ठीक है, जीन का जीन का टर्मिनल हमने वेक्टर में भी डाला है मैच करता हुआ, और इस टर्मिनल के बीच में हमने डाला है neomycin जीन, करेक्ट। एंड आप इस पॉइंट को याद रखेंगे कि इसके बाहर की तरफ, इधर की तरफ कहीं, यहाँ कहीं हम दूसरा जीन डालते हैं, that is T K gene. ठीक है, टी के क्या है? टी के होता है हमारा, मैं यहाँ लिख देती हूँ, T K is thymidine kinase, ठीक है। तो यहाँ पर आपका thymidine kinase हो गया ये, और नियो हो गया आपका क्या, एन ई ओ, नियो हो गया आपका neomycin, ठीक है। आप यहाँ पर एक क्वेश्चंस में दो चीज़ें देखते हैं, एक आप G418 भी देखते हैं क्वेश्चंस में, और आप neomycin भी देखते हैं कुछ क्वेश्चंस में, ठीक है। तो ये neomycin और G418 ये क्या होते हैं, तो यहाँ पर आपके जो neomycin जो पर्टिकुलरली ये यूज़ किया जाता है neomycin, ये प्रोकैरियोटिक सेल में यूज़ किया जाता है, ठीक है। और ये जो G418 हम यूज़ करते हैं, ये अगर हम यूकैरियोटिक सेल्स में एक्सपेरिमेंट परफॉर्म कर रहे हैं तब हम यूज़ करते हैं, ठीक है। तो अभी तक हम कहाँ पहुँचे हैं, अभी हम यहाँ पहुँचे हैं कि हमारे पास एक सेल है और सेल में हमारे पास क्रोमोसोम पर हम अपने जीन को आइडेंटिफाई कर चुके हैं, जिस जीन को हम डिलीट करना चाहते हैं। तो जीन हमें पता है कि हमें ये जीन डिलीट करना है, ठीक है। एंड then उसके बाद हम एक वेक्टर डिज़ाइन कर रहे हैं। वेक्टर में भी हम इस जीन की ये जो टर्मिनल सीक्वेंस है जीन की, यहाँ पर ये जो टर्मिनल सीक्वेंसेस हैं, ये सेम टर्मिनल सीक्वेंसेस हम वेक्टर में भी ऐड करते हैं। और ध्यान रखना बच्चों, टर्मिन इन, इन सीक्वेंसेस के बीच में ये है हमारी homologous sequences, homologous sequences gene के टर्मिनल के साथ, ठीक है। एंड इनके बीच में हम ऐड करते हैं अपना क्या, neomycin रेजिस्टेंट जीन, ठीक है, या फिर G418, डिपेंडिंग कि हम यूकैरियोटिक सेल में काम करें कि प्रोकैरियोटिक में काम करें। एंड बाहर की तरफ इस होमोलोगस रीजन से बाहर की तरफ हम ऐड करते हैं TK gene, ठीक है, टी के पॉजिटिव जीन। तो ये हमने एक तरह से क्या बनाया, ये हमने पूरा एक कैसेट बना लिया, इसको बोलते हैं हम कैसेट, ठीक है। ये हमने एक्सपेरिमेंट अपने वेक्टर में ये हमने पूरा कैसेट बना लिया है। नेक्स्ट टास्क हमारा क्या होता है कि इस वेक्टर को हम इस सेल में, सपोज ये हमारी कोई आ, सेल है, ठीक है, इस सेल में हम ट्रांसफ़र करते हैं, ठीक है। अब हमने वेक्टर आर्टिफिशियली, ये वेक्टर हमने लैब में बनाया है, इस वेक्टर को हम ट्रांसफ़र करते हैं इस सेल के अंदर। और यहाँ पर कौन सा तरीका यूज़ किया जाता है, इलेक्ट्रोपोरेशन, ठीक है। अगर bacterial cell, prokaryotic, eukaryotic cell है तो इलेक्ट्रोपोरेशन का मतलब है कि इलेक्ट्रिक करंट हम अप्लाई करते हैं और इलेक्ट्रिक करंट अप्लाई करने की वजह से ये जो सेल है इसकी मेम्ब्रेन थोड़ा सा लूज हो जाती है और जिस वजह से हमारा जो वेक्टर है, डिज़ाइंड वेक्टर है, ये हमारा इस तरह से होस्ट सेल के अंदर ट्रांसफ़र हो जाता है, ठीक है। तो इलेक्ट्रोपोरेशन के थ्रू हम इसको वेक्टर को यहाँ पर ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो ट्रांसफ़र होने के बाद अब क्या आप इमेजिन कर सकते हो कि क्या हुआ होगा नेक्स्ट। तो नेक्स्ट ऐसा कुछ कंडीशंस होती हैं कि जैसे अब हम फिर से एक सेल ड्रॉ करते हैं क्विकली।
तो यहाँ पर आपके ये सेल है, यहाँ पर आपका ये वेक्टर है और ये हमारा जीन है, ठीक है। तो क्योंकि ये जो एरिया है हमारा ये होमोलोगस, होमोलॉजी शो करता है, ये वाला, ये जो टर्मिनल एरिया है, तो इस होमोलॉजी होने की वजह से क्या होता है, ये जो हमारा बीच का, अ, पार्ट है, बीच का सेगमेंट है, ये हमारा क्या कर जाता है, ये स्विच कर जाता है, ठीक है। I hope आप यहाँ समझ रहे होंगे। स्विच करने का मतलब, अ, स्विच करने का ये मतलब हो गया कि जो हमारा यहाँ पर जीन है, ठीक है, ये जीन तो पहुँच जाएगा यहाँ, ठीक है, और ये जो, अ, जो यहाँ पर neomycin रेजिस्टेंट जीन हमने डाला है, ये neomycin रेजिस्टेंट जीन पहुँच जाएगा यहाँ, ठीक है। ये कब बोल रही हूँ मैं, जब हमारी आइडियल कंडीशन चल रही है, जैसा हम एक्सपेरिमेंट में चाह रहे हैं बिल्कुल वैसा ही हो रहा है। हमने वेक्टर को डिज़ाइन करके सेल के अंदर ट्रांसफॉर्म किया है और सेल के अंदर भेजने के बाद हमारी सेल बिल्कुल वैसे ही काम कर रही है जैसे हम चाहते थे। यानी जो हमारा होमोलोगस, अ, पेयरिंग है वो होमोलोगस पेयरिंग ये वाली और ये वाली प्रॉपरली हुई, और होमोलोगस पेयरिंग होने की वजह से जो बीच का जो सेगमेंट था वो स्विच हो गया, आपस में स्वैप हो गया। स्वैप होने की वजह से आप अब इस टाइम यहाँ क्या इमेजिन कर सकते हो कि ये जो neomycin था ये तो पहुंच गया किधर, ये तो पहुंच गया अब इधर, ठीक है। तो ये तो neomycin जीन तो पहुंच गया इधर, ठीक है, और ये जो हमारा जीन यहाँ था ये पहुंच गया है दूसरी तरफ यहाँ पर, सॉरी। तो ये हमारा वेक्टर पूरा इरेज हो गया है, बट चलिए, आ, तो हमारा जो जो, जो भी हमारा जीन था वो पहुंच गया अब यहाँ पर, ठीक है। वेक्टर में कोई भी ऐसा कंपोनेंट नहीं है जो इस जीन का एक्सप्रेशन करा सके, ठीक है। तो वेक्टर में ये जीन एक्सप्रेस नहीं होगा, ठीक है। अब ये तो कंडीशन क्या हुई, जब जैसा हम चाहते थे बिल्कुल परफेक्ट वैसा ही काम हुआ। आइडियली जो हमारे यहाँ पर एक्सचेंज होना था वो एक्सचेंज हो गया। तो अब इस टाइम पर आपकी जो क्रोमोसोम है, क्रोमोसोम में कौन सा जीन आ गया, जो आपका जीन था वो तो जा चुका है और उस जीन के बदले कौन सा जीन आ गया है, neomycin रेजिस्टेंट जीन आ गया है। दूसरी कंडीशन क्या हो सकती है, दूसरी ये कंडीशन हो सकती है कि आपकी जो सेल है, आपने जो इलेक्ट्रोपोरेशन किया है उस सेल में कुछ गया ही ना हो, ठीक है, यानी जो जीन है ये यहीं का यहीं है, ठीक है, ये कंडीशन हो सकती है। थर्ड कंडीशन, ये तो एनीवेज चलो ये हटाते हैं, तो ये जो जीन है आपका, ये चलो यहाँ पर बनाते हैं, ये एक कंडीशन ये हो सकती है कि आपका जो है जो वेक्टर गया है, ठीक है, वेक्टर में sequence of homology, neomycin resistant gene और TK gene, ठीक है, तो ये जो वेक्टर गया है ये आपका करेक्ट जगह ना इंसर्ट होकर कहीं और इंसर्ट हो जाता है, ठीक है। थोड़ा सा सेल को मैं बड़ा बना के दिखाती हूँ, ठीक है, ये हो गया हमारा वेक्टर, ये हमारा क्रोमोसोम हो गया। जीन जो हम डिलीट करना चाहते थे वो यहाँ पर है, ठीक है, जीन बिल्कुल वैसा का वैसे ही जैसा उसे होना चाहिए, और ये जो कैसेट है ये कहीं और इंसर्ट हो गई। कहीं और इंसर्शन का मतलब क्या हो जाता है कि neomycin रेजिस्टेंट जीन यहाँ आ गया, ठीक है, हमारा जो है ये होमोलॉजी एरिया आ गया, और ये जो है हमारा यहाँ पर TK gene यहाँ आ गया, ठीक है। एक कंडीशन ये होती है, ठीक है, इसको बोलते हैं हम एक्टॉपिक, यानी एक्टॉपिक इंसर्शन, ठीक है, जो हम चाहते थे उस जगह इंसर्ट ना होके कहीं और रैंडमली ये जीन हमारा इंसर्ट हो गया है, ठीक है। तो ये हो गया है यस, और एक्टॉपिक इंसर्शन हो गया है और करेक्ट इंसर्शन हो गया है, ठीक है। और एक केस मैंने आपको क्या बताया कि एक्टॉपिक इंसर्शन, एक बिल्कुल करेक्ट इंसर्शन जो हम चाहते थे बिल्कुल करेक्ट वैसे ही इंसर्ट हुआ है, और एक कंडीशन है कि आपका नो इंसर्शन, यानी जो हमारी बैक्टीरियल सेल है वो बिल्कुल वैसे के वैसे ही है, उसमें जीन जो होना चाहिए था वो वहीं का वहीं है, जो भी यूकैरियोटिक सेल है, ठीक है, तो वो जीन वहीं का वहीं है। तो इस तरह के केस में अब कैसे आइडेंटिफाई करें, क्योंकि हमारे पास क्या क्या कंडीशंस है, हमारे पास तीन कंडीशंस हैं। This is ectopic, ectopic, this is no insertion, और ये जो कंडीशन है, ये वाली कंडीशन कि जहाँ पर प्रॉपरली इंसर्शन हुआ है, मतलब हमारा जीन इधर आ गया है, इस तरफ आ गया है, और हमारा जो है neomycin जीन इस तरफ गया है। इस केस में हमारा बिल्कुल करेक्ट होमोलोगस रिकॉम्बिनेशन हुआ है, इन साइड्स के बीच में एक्सचेंज हुआ है, तो हमारा जो है, जो TK gene है वो यहीं का यहीं है, ठीक है। तो ओके, तो इसमें जो भी चीज़ है, जो भी वेक्टर में है, वो वेक्टर में जो भी कुछ है वो एक्सप्रेशन नहीं देगा, ठीक है, वो एक्सप्रेस नहीं होगा। और यहाँ पर जो भी चीज़ है, क्रोमोसोम में जो भी चीज़ है वो एक्सप्रेस होगी, ठीक है, शो एक्सप्रेशन, इस पॉइंट को आप ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट हमारा काम आता है, सपोज इन तीनों सेल्स को मैंने ग्रो कराया किस चीज़ पर, एक प्लेट पर, मीडिया प्लेट पर, न्यूट्रिएंट मीडिया प्लेट पर। और न्यूट्रिएंट मीडिया प्लेट में मैंने क्या ऐड किया, मैंने दोनों चीज़ें ऐड की। क्या क्या ऐड की, neomycin भी ऐड की और एक ड्रग होती है हमारी that is ganciclovir. ये दो चीज़ें हमने ऐड की, ठीक है, दोनों चीज़ें हम ऐड करेंगे इस प्लेट में। तो उसके बाद इसको मैं इरेज करती हूँ, I hope आपने नोट डाउन कर लिया होगा इस पॉइंट को।
तो उस ओके, और न्यूट्रिएंट तो है ही है इसमें, मीडिया तो है ही है, ठीक है, वो बताने की यहाँ ज़रूरत नहीं है। तो आप यहाँ ध्यान रखेंगे कि जो ऑब्वियसली आपको पता होगा कि जो neomycin रेजिस्टेंट जीन है ये तो रेजिस्टिविटी प्रोवाइड करता है, रेजिस्टिविटी अगेंस्ट neomycin, ठीक है, neomycin के अगेंस्ट रेजिस्टिविटी प्रोवाइड करता है। और टीके जो जीन है इसको आप याद रखेंगे, ये प्रोवाइड करता है सेंसिटिविटी, ठीक है, सेंसिटिविटी अगेंस्ट ganciclovir, ये ganciclovir सेंसिटिव होता है, ठीक है। तो अब यहाँ पर मैंने दोनों चीज़ें ऐड की हैं, तो neomycin ऐड किया, तो क्या ये वाली सेल सर्वाइव कर पाएगी? ये सेल सर्वाइव नहीं कर पाएगी। क्यों? क्योंकि इस सेल में क्या नहीं है, नो neomycin रेजिस्टेंट जीन, ठीक है, क्योंकि इसमें हमारा जीन है, इसमें वेक्टर गया ही नहीं, ठीक है, नो वेक्टर इंसर्शन, वेक्टर गया ही नहीं, तो वेक्टर में ही था हमारा neomycin रेजिस्टेंट जीन, तो इसमें तो है ही नहीं। इसमें क्या है, इसमें हमारा ये एक्टॉपिक है, मतलब रैंडम इंसर्शन हुआ है, जहाँ जीन में इंसर्शन होना था वहाँ तो हुआ नहीं, रैंडम इंसर्शन हुआ है। तो इस केस में क्या होगा, इस केस में neomycin रेजिस्टिविटी तो है, यस, ठीक है, neomycin रेजिस्टिविटी इस सेल के पास है, रेजिस्टेंट, और ये वाली सेल भी, इसमें भी आप देखिए यहाँ पर neomycin आ चुका है, तो ये वाली सेल भी neomycin रेजिस्टेंट है। तो ये दोनों सेल्स, ये दोनों सेल्स सर्वाइव करेंगी, ठीक है, neomycin पर। उसके बाद अब आता है ganciclovir. Ganciclovir कंडीशंस में कौन सी सेल सर्वाइव करेगी, कौन सी सेल सर्वाइव नहीं करेगी ganciclovir. तो ganciclovir मैंने क्या बताया, जहाँ टीके है वो टीके सेंसिटिविटी देगा ganciclovir के अगेंस्ट, ठीक है। तो टीके कहाँ है, यहाँ पर टीके वेक्टर में है, ठीक है, यहाँ पर वेक्टर में टीके है, और वेक्टर में मैंने अभी आपको बताया टीके भले ही है वेक्टर के पास, लेकिन ये टीके एक्सप्रेस नहीं होगा, वेक्टर में जो भी चीज़ें हैं वो एक्सप्रेस नहीं हो रही क्योंकि ये कोई एक्सप्रेशन वेक्टर नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर टीके है लेकिन टीके एक्सप्रेस नहीं होगा, ठीक है। और यहाँ पर चीज़ें एक्सप्रेस हो सकती हैं लेकिन यहाँ सिर्फ neomycin आया है, टीके नहीं आया है। तो ये वाले सेल सर्वाइव करेगी क्योंकि टीके एक्सप्रेस ही नहीं हो रहा है, टीके एक्सप्रेस ही नहीं हो रहा, तो ये सेल सर्वाइव करेगी, ठीक है, ये वाले सेल सर्वाइव करेगी, ये सेल नहीं सर्वाइव कर पाएगी। क्यों? क्योंकि इसमें टीके हमारा क्रोमोसोम में आ गया है, टीके हमारा क्रोमोसोम में आ गया, यानी टीके हमारा जो thymidine kinase है उसको एक्सप्रेस करेगा, और thymidine kinase हमारी इस ड्रग के अगेंस्ट सेंसिटिविटी प्रोवाइड कर रहा है, तो ये ड्रग के अगेंस्ट सेंसिटिव है, तो ये वाली सेल हमारी ganciclovir मीडिया में सर्वाइव नहीं कर पाएगी। तो इस तरह से हम यहाँ पर सेल्स का सिलेक्शन करते हैं। I hope आपको ये पॉइंट सब समझ में आ गए हैं। तो ये तीन कंडीशंस पॉसिबल है जहाँ पर परफेक्ट होमोलोगस रिकॉम्बिनेशन हुआ है, वो वाली सेल जिसमें T K not inserted, ganciclovir resistant, neomycin resistant. ठीक है, तो हमने इस तरह से हमने अपने वेक्टर को डिज़ाइन किया, वेक्टर नॉकआउट किया जीन, और नॉकआउट कहाँ, कौन से सेल में, ऐसा नहीं है कि कोई भी सेल में आप जीन को नॉकआउट कर सकते हो। एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल में हम जीन को नॉकआउट करते हैं। जीन नॉकआउट होने के बाद हम then हमने सिलेक्शन परफॉर्म किया सेल्स का। जब हमें कंफर्म हो जाता है सिलेक्शन हो चुका है, तो वो जो नॉकआउट सेल है जिनमें हमने एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया था वो सारी एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल्स होती हैं। इन एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल्स को हम जो ब्लास्टोसिस्ट सिस्ट होता है माइक्रो इंजेक्ट करते हैं एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल्स को इनटू ब्लास्टोसिस्ट। ब्लास्टोसिस्ट में इंजेक्ट करने के बाद इस ब्लास्टोसिस्ट को हम यहाँ पर एक स्यूडो प्रेग्नेंट फीमेल में ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो ये जो फीमेल है इसके पास अभी क्या हुआ है कि हमारा हिट्रोजाइगस, हिट्रोजाइगस कंडीशन में, क्योंकि हमने सिंगल जीन डिलीट किया है, ठीक है, सिंगल जीन डिलीट किया है हमने यहाँ पर, तो यहाँ हिट्रोजाइगस जीन डिलीशन हुआ, हिट्रोजाइगस नॉकआउट हुई है यहाँ पर, ठीक है। एनीवेज हिट्रोजाइगस नॉकआउट से हमारा ये जो माउस डेवलप होगा, क्योंकि एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल्स ही हमने यहाँ क्यों यूज़ की, क्योंकि एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल्स में पावर होती है, कैपेसिटी होती है कि वो एक पूरे ऑर्गेनिज्म को बना सकती हैं। तो यहाँ पर एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल से यहाँ पर हमने इसमें ट्रांसफ़र कर दी सेल्स, तो यहाँ पर ये जो माइस बनेगा ये हमारा एक काइमेरिक माउस बनेगा। इस काइमेरिक माउस में लेकिन क्या डिलीशन है, हिट्रोजाइगस नॉकआउट है, एक जीन डिलीट है, एक जीन फंक्शनल है। उसके बाद इसको हम एक नॉर्मल माउस के साथ ब्रीड कराते हैं। नॉर्मल माउस के साथ जब हमने ब्रीड कराया इसको, तो हमें एक हिट्रोजाइगस माइस मिलेंगे दोनों, ठीक है। Then इन दोनों हेट्रोजाइगस माइस को हम, यानी इन दोनों में एक एक जीन की कॉपी डिलीटेड है, एंड then इनको जब हम फर्दर ब्रीड कराएंगे तो अब यहाँ पर हमें होमोजाइगस जीन नॉकआउट कंडीशन मिलेगी, क्योंकि अब इनसे जो प्रोडक्ट मिलेगा उसमें पॉसिबली दोनों कॉपीज डिलीटेड होंगी, क्योंकि दोनों साइड से जो क्रोमोसोम है वो ट्रांसफ़र होगा। तो I hope आपको यहाँ पर जो नॉकआउट माइस इंजीनियरिंग है ये आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया है। अगर आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया है तो आपके सामने यहाँ पर ये क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन, इसको सॉल्व करके मुझे आप आंसर बताइए। आप बता सकते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स का मैम ये आंसर है। इसमें आप मुझे बता सकते हो क्वेश्चन नंबर, इसको हम टू भी दे सकते हैं या क्वेश्चन नंबर वन फोर्टी इसका ये आंसर है, क्वेश्चन नंबर वन थर्टी फाइव या क्वेश्चन नंबर थ्री इसका ये आंसर है। यहाँ वीडियो को आप पॉज करके क्वेश्चन को अच्छे से अंडरस्टैंड कीजिए और अपना बेस्ट ट्राई कीजिए और मुझे चैट बॉक्स में आंसर बताइए, मैं आपको बताऊंगी कि आपका आंसर सही है कि नहीं है। Thank you.